रेलवे रिक्रूटमेंट सेल में नॉर्थन रेलवे में अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। नॉर्थन रीजन का मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि डाउनलोड कर लिया है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करेंगे, आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है 16 अगस्त 2024 से, जिसकी लास्ट डेट 16 सितंबर 2024 रहने वाली है। वही आपका जो कि एक्सपेक्टेड डेट जो कि मेरिट का डिसाइड कर दिया गया है, नवंबर 2024 में जो कि आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। यहीं हम सिलेक्शन की बात करेंगे और क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो क्लास टेंथ पास होना चाहिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट के साथ। वहीं रिलेटेड ट्रेड में आपके पास एन या एस से आपके पास आईटीआई होना चाहिए। वही एज लिमिट एज लिमिट की बात करेंगे हम, आपका एज जो कि कैलकुलेट किया जाएगा 16 सितंबर 2024 से मिनिमम 15 साल और मैक्सिमम जो कि 24 साल आपका एज रहना चाहिए। वहीं आपको एज रजिस्ट्रेशन भी मिल जाता है कैटेगरी के अकॉर्डिंग। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच साल का एज रजिस्ट्रेशन मिल जाता है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीन वर्ष का एज रजिस्ट्रेशन मिल जाता है। नॉर्थन रेलवे का ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप फॉर्म को फिल करेंगे। आपको यहाँ पे देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन का टैब देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है तो ऑनलाइन एप्लीकेशन वाले टैब पे हम क्लिक कर देंगे। नीचे आप आएंगे, यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा। अगर आप इसे रीड करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद प्रॉपर एकदम आप नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन का ऑप्शन मिलेगा, आप जो कि इसे चेक मार्क करेंगे। प्रोसेस टू ऑनलाइन एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से हमारा जो कि रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो चुका है। कैंडिडेट नेम, तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग जो आपका नेम है फुल्ली आप अपना नेम आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। उसके बाद अपना ईमेल आईडी यहाँ फिल करेंगे, मोबाइल नंबर को आप यहाँ फिल करेंगे, आधार कार्ड नंबर ट्वेल्व डिजिट का जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ जो कि फिल करना है, कैलेंडर के माध्यम से पहले डेट, मंथ और ईयर की एंट्री आप जो कि यहाँ से कर देंगे। जेंडर आप जो कि यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, मेल या फीमेल आप उसे सेलेक्ट कीजिए। कैटेगरी आप बताएंगे general, S C, S T, O B C, तो जो भी आपकी कैटेगरी है इस तरीके से आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप दिव्यांग हैं तो अपना दिव्यांगता जो कि यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो सिंपली नो वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप जो कि यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन है तो आप इसे सेलेक्ट कीजिए। वार्ड ऑफ एक्स सर्विसमैन तो आप इसे सेलेक्ट कीजिए। Ward of service defence person है तो आप इसे सेलेक्ट कीजिए। अगर नहीं है तो सिंपली आप यहाँ पे नो वाले टैब पे क्लिक करेंगे, रजिस्टर वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा रजिस्ट्रेशन जो कि कंप्लीट हो चुका है। अब हमारी ईमेल आईडी पे अब रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड भी प्राप्त हो चुका है। अब हम जो कि लॉगिन वाले टैब पे जो कि क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप जो कि यूज़र नेम अपना फिल करेंगे। यूज़र नेम आप अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड जो आपको ईमेल आईडी से प्राप्त हो तो उसकी एंट्री करेंगे। लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। हमारा फॉर्म देखिए लॉगिन हो चुका है। हमने फॉर्म को एससी कैटेगरी से फिल कर रहे हैं, इसीलिए हमें किसी भी प्रकार का कोई भी शुल्क पे नहीं करना है। आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जो आपको आगे कंप्लीट करने हैं, जैसे profile status, application status, document status, final submit status. तो अगर आप।
जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे सौ रुपये का फीस पे करना होता है। फिल एप्लीकेशन पेमेंट एग्जेम्प्टेड वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको फिल अप एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट स्टेप में हमें देखिए पर्सनल डिटेल जो कि फिल करना है। सबसे पहले फादर नेम फिल करेंगे तो क्लास टेंथ के अकॉर्डिंग फादर नेम जो कि यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद नेशनलिटी में आप इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। रिलीजियन, जिस भी धर्म से आप बिलोंग करते हैं अपने रिलीजियन या धर्म को सेलेक्ट कर लेंगे। मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, पहचान का चिन्ह आपको बताना है। आपके शरीर पे जले का निशान हो, कट का निशान हो तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। अगर नहीं है सिंपली आप यहाँ पे नो मार्क की भी एंट्री कर सकते हैं। तो दो मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन आपको बताना जो कि यहाँ पे जरूरी है। और उसके बाद देखिए एड्रेस डिटेल आपको फिल करना है। Address line one, address line two, address line three, तीनों को जो कि आपको कंप्लीट करना होगा। तो एड्रेस लाइन वन में अगर आपका विलेज है तो उसे फिल कीजिए। पोस्ट की एंट्री आप जो कि एड्रेस लाइन टू में आप कर सकते हैं। उसके बाद जो कि थाना मतलब डिस्ट्रिक्ट या थाना के आप एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद स्टेट, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग कर रहे हैं अपने स्टेट को आप यहाँ पे जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद स्पेसिफिक सिटी कोई है तो उसकी डिटेल आप यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। अपने पिन कोड की एंट्री आप यहाँ पे कर देंगे। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन का नेम जो कि आपको यहाँ पे फिल करना है उसकी एंट्री कर देंगे। एप्लीकेशन डिटेल जो कि आप यहाँ पे फिल करेंगे। ट्रेड क्वालिफिकेशन मतलब ट्रेड योग्यता आपकी कौन सी आप जो कि उसकी एंट्री यहाँ पे करेंगे। उसके बाद जो कि मान्यता प्राप्त, तो आपको यहाँ पे लिस्ट मिल जाएगी अपने मान्यता प्राप्त या अपने स्टेट को जो कि सिलेक्ट करेंगे जहाँ से आपने अपना आईटीआई कंप्लीट किया है। इस तरीके से आप जो कि सिलेक्ट करेंगे। एनसीवीटी है या एससीवीटी है उसकी डिटेल आप यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे। ट्रेड ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे ट्रेड देखने को मिल जाएगा, तो अपने जिस भी ट्रेड से अपना आईटीआई कंप्लीट किया है उसे जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे क्लस्टर विकल्प आपको बताना है, तो आपने जिस भी क्लस्टर से आप आवेदन करना चाहते हैं उसे जो कि इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। अब आपको यहाँ पे यूनिट विकल्प देना है, तो मैक्सिमम तो नौ यूनिट आप दे सकते हैं, बट एक जो कि आपको कंपलसरी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग अपना जो कि यूनिट यहाँ से चूज कर लेंगे। अगर एक से अधिक आप देना चाहें तो उसकी भी आप एंट्री यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरीके से जो कि आप फिल करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल जो कि फिल करनी है, सबसे पहले क्लास टेंथ का, तो आपको यहाँ पे बोर्ड का नेम देखने को मिल जाएगा। इस लिस्ट में आप अपने बोर्ड को जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद कब आपने पास किया था क्लास टेंथ, उसका ईयर जो कि आप यहाँ से मेंशन कर देंगे। मार्क्स टाइप था, ग्रेड था या सीजीपीए था, आप उसे जो कि सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो कि आप उसकी मैक्सिमम मार्क्स की एंट्री जो कि आप यहाँ पे करेंगे, ऑब्टेन मार्क्स को जो कि आप यहाँ पे फिल कर देंगे, उसको आपका परसेंटेज जो कि यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। अब आरटीआई डिटेल फिल करनी है आपको। यहाँ पे देखिए semester one, semester two, semester three, semester four, चार सेमेस्टर आपके होते हैं आईटीआई में। दो साल का आपका आईटीआई होता है, उसकी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी होगी।
आईटीआई की जो कि आप यहाँ पे डिटेल फिल करेंगे, पहले अपने बोर्ड का नेम आप फिल करेंगे, उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर में कब आपने पास किया था उसका जो कि आप यहाँ पे ईयर फिल कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए मैक्सिमम मार्क्स देना है। जैसे हम एग्जांपल के तौर पे जो भी हमारा मैक्सिमम मार्क्स है हम इसे सेलेक्ट करेंगे और कितने नंबर हमें फर्स्ट सेमेस्टर में मिले थे उसकी एंट्री आप यहाँ पे कर देंगे। इसी तरीके से सेकेंड सेमेस्टर कब आपका जो कि कंप्लीट हुआ था उसकी एंट्री आप जो कि यहाँ पे करेंगे और उसके बाद कितने नंबर के आपके थे और कितने नंबर आपको प्राप्त होते उसकी एंट्री आप यहाँ पे कर देंगे। इसी तरीके से डिटेल को जो कि आप फिल करते जाएंगे, जो कि आपके मार्कशीट पे आपको देखने को मिल जाएगा मैक्सिमम मार्क्स और जो कि कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे उसकी एंट्री आप यहाँ पे करेंगे। इसी तरीके से फोर्थ सेमेस्टर में आपका कब कंप्लीट हुआ था इस तरीके से आप फिल करेंगे और मैक्सिमम मार्क्स आपके कितने थे और कितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे उसकी एंट्री करेंगे। जब आप इसे कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पे आपको जो कि ईयर जो कि फिल करना पड़ेगा, कब आपका कंप्लीट था, जो कि आपके मार्कशीट पे आपको देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से आपका मैक्सिमम मार्क्स ऑब्टेन कितना था और कितने टोटल आपके परसेंट बने थे, इस तरीके से जो कि आईटीआई की डिटेल आप जो कि यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद सेव एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में क्लिक है टू अपलोड डॉक्यूमेंट वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप में आपको देखिए डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आईटीआई की मार्कशीट आपको अपलोड करनी है और जो कि आपका फोटोग्राफ रिसेंट का अपलोड करना है, क्लास टेंथ की जो कि सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। उसके बाद लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पे अपलोड करना है और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। क्लास टेंथ की जो कि आपको मार्कशीट अपलोड कर देनी है। फोटोग्राफ, थंब और सिग्नेचर का साइज जो कि 10 केबी से 50 केबी के बीच में रहना चाहिए। वहीं जो कि अदर डॉक्यूमेंट जो है 50 से 100 केबी के बीच में आपका रहना चाहिए। फॉर्मेट आपका जेपीजी रहने वाला है। अब यहाँ पे आपको देखिए आरटीआई का ऑप्शन देखने को मिला तो आप आरटीआई में मार्कशीट जो कि चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ से अपलोड कर देंगे। हमने सारे डॉक्यूमेंट को देखिए यहाँ पे अपलोड कर लिया है। यहाँ पे आपको कंप्लीट कंप्लीटेड जो कि शो होगा और यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को देख भी सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको देखिए क्लिक है review and finalist application वाले टैब पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में आपको प्रिंट प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे, फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो। अगर आपको कोई त्रुटि लगती है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मेक चेंज वाले टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप जाके चीज़ों को अपने करेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका सारा डाटा ठीक हो, I agree वाले ऑप्शन को जो कि आप चेक मार्क करेंगे, फाइनल सबमिट एप्लीकेशन वाले टैब पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म जो कि फाइनल सबमिट हो जाएगा, जिसका आप प्रिंट निकाल के अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। आई होप जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.